Hello everyone, I hope you all are doing well and welcome back to my YouTube channel Jha Study Classes. आज की वीडियो में question number 28 to question number 31 देखेंगे of the chapter process cost accounting. तो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 28 से। तो यहाँ से आपका एक न्यू टॉपिक स्टार्ट हो रहा है एंड जो वो टॉपिक है वो है joint expenses, separate expenses and by product. मतलब इसमें क्या है ना कि अब आप जो भी प्रोडक्ट बनाओगे तो मेन प्रोडक्ट के साथ साथ, यानी कि जो प्रोडक्ट आप बना रहे हो, जो आपका मेन फोकस है, उसके साथ साथ कुछ ऐसे प्रोडक्ट निकलेंगे जिसको भी आपको क्या करना है, सेल करना है या बाय प्रोडक्ट वो निकलते ही हैं। तो ये वाला हमें देखना है। उसके बाद इसमें क्या होगा ना कि कुछ एक्सपेंसेस ज्वाइंट में गिवन होंगे जो कि by product and main product दोनों के लिए हमें फाइंड आउट करने होंगे कि कितना कितना वो होगा, और कुछ एक्सपेंसेस ऐसे होंगे जो सेपरेट यानी अलग अलग जो मेन प्रोडक्ट के हैं उनके दिया होगा और जो बाय प्रोडक्ट के हैं वो दिए होंगे। ठीक है, तो यहाँ पे जो इसके अंदर जो बहुत सारे टॉपिक आएंगे, तो सबसे पहला हमें क्या है कि when the selling price and the amount of profit और percentage of the primary product is not known. अच्छा, यहाँ पे हमें एसपी जो है यानी सेलिंग प्राइस हमें नहीं पता है या प्रॉफिट वगैरह, तो उस केस में कैसे आपको बनाना है। तो देखिए ये है क्या, पहले क्वेश्चन देखते हैं, फिर जब मैं आपको सॉल्यूशन दिखाऊंगी तो वहाँ ज़रा सा मैं डिटेल में बता दूंगी कि क्या क्या चीज़ें करनी है। जैसे कि एन जो है वो बाय प्रोडक्ट है किस चीज़ का, एम का, यानी मेन प्रोडक्ट हमारे पास क्या है, एम है, और इसका बाय प्रोडक्ट क्या है, एन। अब ज्वाइंट एक्सपेंसेस जो मटेरियल में लगा है वो इतना है, लेबर इतना है, और ओवरहेड जो है वो कितना है, लेबर का आधा, हाफ ऑफ लेबर। ठीक है, तो लेबर अगर वन लाख है तो ओवरहेड कितना हो जाएगा, फिफ्टी थाउजेंड। तो ये ज्वाइंट एक्सपेंसेस है, मतलब इसमें by product and main product दोनों का एक्सपेंसेस गिवन है। अब आगे चलिए देखते हैं क्वेश्चन क्या है। बाकी जो सब्सिक्वेंट एक्सपेंसेस है यानी जो अलग अलग एक्सपेंसेस एम का है और एन का लगा हुआ है वो सारी चीज़ें यहाँ पे गिवन है। ठीक है, अब आपको क्या करना है, प्रिपेयर करना है प्रोसेस अकाउंट और दिखाना है कि ज्वाइंट एक्सपेंसेस का कितना है या जो भी है, और जो मेन प्रोडक्ट हमारा है उसमें कितना एक्सपेंसेस गया और जो बाय प्रोडक्ट है उसमें कितना गया। चलिए देखते हैं कैसे बनेगा ये। तो इस टाइप के क्वेश्चन में पहले हमें क्या करना होता है, ये वर्किंग नोट जो है ये हमें फाइंड आउट करना होता है। ठीक है, ताकि हमें सारी चीज़ें पता चले कि कैसे कैसे ये चीज़ें आई हैं। तो चलिए देखते हैं कि क्या है। तो सबसे पहले अगर आप देखो यहाँ पे, तो आप सेलिंग प्राइस जो आपका बाय प्रोडक्ट है ना, बाय प्रोडक्ट का हम ये यहाँ पे स्पेशली बनाते हैं। ठीक है, जिसका ये दिया हुआ है सेलिंग प्राइस, तो यहाँ पे सिर्फ बाय प्रोडक्ट का सेलिंग प्राइस गिवन है, तो उसको लेकर के यहाँ पे आपको बनाना है जो कि एन है। अब उसमें से आपको लेस करना है एस्टिमेटेड जो प्रॉफिट ऑन एसपी बोला गया, ठीक है, ये आपको ध्यान में रखना है कि सीपी पे बोल रहा है या एसपी पे बोल रहा है। तो यहाँ पे एसपी पे बोल रहा है तो एसपी गिवन है, उसका जो है ट्वेंटी फाइव परसेंट, तो इतना लेस कर देंगे। तो जब आप सेलिंग प्राइस में से लेस कर देंगे प्रॉफिट तो वो हमारा क्या आएगा, कॉस्ट प्राइस आएगा। ठीक है, तो इतना आपका टोटल कॉस्ट हुआ। अब इसमें से जो है ना, जो इसका सेपरेट एक्सपेंसेज है यानी जो एंड प्रोडक्ट का सेपरेट एक्सपेंसेज है उसको आपने लेस कर दिया, तो इतना अभी भी है ना, तो ये कॉस्ट कहाँ से आया, तो इतना कॉस्ट जो है ना ये ज्वाइंट एक्सपेंसेज में इतना जो है, जो ज्वाइंट एक्सपेंसेस में मेन और बाय प्रोडक्ट दोनों का है, उसमें से जो बाय प्रोडक्ट है उसका एक्सपेंसेस इतना है, ठीक है। तो अब आप देखिए कि टोटल जो ज्वाइंट एक्सपेंसेस है वो है कितना, टू लाख था, वन लाख था और ओवरहेड आपको हाफ कर लेना था फिफ्टी थाउजेंड, ठीक है। तो टोटल थ्री लाख फिफ्टी थाउजेंड है, ठीक है। अब आपका इसमें क्या है कि टोटल थ्री लाख फिफ्टी थाउजेंड है और इसमें जो बाय प्रोडक्ट का कितना आएगा फोर्टी फाइव थाउजेंड, ठीक है। तो मेन प्रोडक्ट का हिस्सा कितना होगा उसमें, तो थ्री लाख फिफ्टी थाउजेंड में से लेस कर दीजिए जो बाय प्रोडक्ट का है, तो लेस करने के बाद जो अमाउंट आएगा वो हमारा जो मेन प्रोडक्ट है उसका एक्सपेंसेस है ज्वाइंट वाले में। अब इसका आपको जो है ना रेशियो भी दिखा देना था, तो इतना है मेन प्रोडक्ट का और इतना है हमारा किस चीज़ का, बाय प्रोडक्ट का, इसका रेशियो ये आया। अब आपको बिल्कुल वैसे ही एम मेन प्रोडक्ट अकाउंट जैसे प्रोसेस अकाउंट लिखते थे ना वैसे ही इसको लिखना है। अब particular amount particular and amount अब आपको बना देना है जो सेपरेट है उस चीज़ को। अब जो मेन प्रोडक्ट होता है ना उसमें सेपरेट वाला और जो ज्वाइंट वाला है वो दोनों हमें क्या करना होता है, शो करना होता है। तो इसको आपने पूरा एक्सपेंसेस शो किया। उसके बाद जो एंड प्रोडक्ट अकाउंट में जो है ना टोटल जो ज्वाइंट है उसमें से फोर्टी फाइव थाउजेंड एन के लिए है ना, बाय प्रोडक्ट के लिए वो आपने लिखा इधर, और बाकी जो है कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन अकाउंट हो गया। ये बनाने के बाद आप बनाओगे एन बाय प्रोडक्ट, ठीक है। बिल्कुल वही मेन प्रोडक्ट से आपके पास कितना आया, जैसे आप ट्रांसफ़र करते थे वो वाला फोर्टी फाइव थाउजेंड हो गया इसका सारा एक्सपेंसेस। अब ये सब ऐड करके इधर लिख देंगे जो कि हमारा बैलेंसिंग फिगर जो है वो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन आ जाएगा। तो ये क्वेश्चन नंबर जो है वो ट्वेंटी एट था, बहुत ही ईजी है, बस आपको ध्यान रखना है कि क्वेश्चन में क्या है और क्या क्या एक्सपेंसेस किससे रिलेटेड गिवन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन में जो है ना एक फैक्ट्री है जो कि केमिकल के प्रोड्यूस कर रहा है और इस प्रोसेस में उसके पास जो है ना क्या हो रहा है कि एक बाय प्रोडक्ट निकल रहा है, तो वो बाय प्रोडक्ट का नेम क्या है, टी, ठीक है। अब इसका जो है ना सब कुछ गिवन है कि ज्वाइंट एक्सपेंसेस दोनों का कितना होगा, के का अपना कितना है और सेपरेट जो है वो टी का कितना है। अब यहाँ पे आउटपुट वगैरह दिया है कि टोटल कितना टन है मंथ का, कितना टी का उसमें से होगा, ठीक है, और टी कितना सोल्ड कर रहा है पर टन, और प्रॉफिट आपको एज्यूम करना है fifty percent of the selling price, ठीक है। आपको वही दिखाना है कैसे बनेगा। चलिए देखते हैं ये कैसे बनेगा। तो ये रहा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट। देखिए यहाँ पे क्या करना है, आपको वही निकालना है जो बाय प्रोडक्ट है ना उसका सेलिंग प्राइस हमारे पास गिवन है, तो इस चीज़ को आप दिया हुआ है ना कि पर टन कितने रुपये बेचना है और टोटल टन कितना क्या है, तो इसको आप इंटू करेंगे तो आपका सेलिंग प्राइस निकल के आएगा और प्रॉफिट क्या रहा है फिफ्टी परसेंट सेलिंग प्राइस का, तो सेलिंग प्राइस का फिफ्टी परसेंट करके लेस कर दोगे तो ये जो आया ना ये हमारा क्या आया, कॉस्ट आया, ठीक है, यानी कि कॉस्ट कितना है उसका प्रोडक्शन का। अब इसमें से लेस कर देंगे जितना भी इसका सेपरेट एक्सपेंसेस है, यानी टी का जो सेपरेट एक्सपेंसेस है उसको पूरे को ऐड करके इसमें से लेस कर दीजिए। तो अभी भी जो इतना एक्सपेंसेस है ये क्या है, तो ये वाला एक्सपेंसेस जो है इसका जो ज्वाइंट शेयर है ना उसमें से इसका जाएगा, ठीक है। तो अब टोटल ज्वाइंट एक्सपेंसेस कितना है, थ्री लाख ट्वेल्व थाउजेंड and five hundred जो कि यहाँ पे आप ऐड करोगे तो ठीक है। तो टोटल में से अब आपको क्या करना है, जो बाय प्रोडक्ट का हिस्सा है ये वाला जो बचा हुआ है इसको लेस कर देंगे तो ये जो आएगा वो हमारा क्या होगा, मेन प्रोडक्ट का हिस्सा, ठीक है। यानी टोटल जो शेयर है ना ज्वाइंट वाला, उसमें मेन प्रोडक्ट का कितना है ये, और जो बाय प्रोडक्ट है उसका कितना है ये वाला, ठीक। अब आपको वही बनाना है अकाउंट के मेन प्रोडक्ट अकाउंट, जैसे प्रोसेस अकाउंट बनाते हैं ना बिल्कुल वैसे ही। तो जो मेन प्रोडक्ट होता है उसमें जो ज्वाइंट और सेपरेट दोनों लिखते हैं, ठीक है। ज्वाइंट वाला भी लिखते हैं और जो सेपरेट जो इसका है मेन प्रोडक्ट का है उस चीज़ को लिखते हैं। और जो बाय प्रोडक्ट वाले में हमें भेजना होता है जितना हुआ है ज्वाइंट वाले में उसका शेयर उस चीज़ को लिखते हैं। बाकी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन दिखाते हैं, balancing figure cost of production बनता है, वैसे ये बनेगा। और उसके बाद टी जो बाय प्रोडक्ट अकाउंट है वो बनाते हैं। तो जो आप प्रोसेस से ट्रांसफ़र करके लाते हो वो, बाकी इसका जो एक्सपेंसेस है वो फिर सबको ऐड कर देते हैं, वही बैलेंसिंग फिगर हमारा इधर का हो जाता है। तो ये क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन है। जैसा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है वैसे ही क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन। तो ये जो है ना हमारा यहाँ पे जो है क्वेश्चन नंबर थर्टी में जो है एक्स हमारा जो है प्रोडक्ट है मेन प्रोडक्ट, और जो कि क्या कर रहा है by product Y and Z बना रहा है। अब जो ज्वाइंट एक्सपेंसेस गिवन है मटेरियल के लिए, लेबर के लिए, ओवरहेड वो गिवन है, और ये सारे उनके जो है सेपरेट एक्सपेंसेस है वो गिवन है, ठीक है। अब यहाँ पे सेलिंग प्राइस सबका गिवन है, प्रॉफिट कितना परसेंट होगा वो भी गिवन है। तो अब आपको कैसे ज्वाइंट एक्सपेंसेस वगैरह निकालना है, किस प्रोपोर्शन में ये दिखाना है, और जो नेसेसरी अकाउंट है वो बनाना है। चलिए अब देखते हैं ये कैसे बनेगा। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी जो है ना, इसमें क्या है कि अब आपके पास सेलिंग प्राइस सिर्फ बाय प्रोडक्ट का नहीं, आपके पास मेन प्रोडक्ट का भी जो है सेलिंग प्राइस आपके पास है, ठीक है। तो आप जिसका जिसका भी सेलिंग प्राइस होता है ना सबको लिखते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास सबका सेलिंग प्राइस है तो एक्स वाई एंड जेड लिख देंगे, सबका सेलिंग प्राइस इसके इसके सामने लिख देंगे। अब जितना जितना परसेंट है बोला गया है कि एक्स का कितना परसेंट प्रॉफिट माना जाएगा, वाई का कितना परसेंट एंड जो जेड है उसका कितना परसेंट माना जाएगा, तो इतना परसेंट आप सेलिंग प्राइस पे निकाल लोगे तो ये आपका लेस करने के बाद इतना अमाउंट आएगा जो एक्सपेंसेस है, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन है, ठीक है। अब इसमें से आपको क्या लेस करना है, जो इन तीनों के अपने अपने सेपरेट एक्सपेंसेस यानी एक्स के टोटल जो सेपरेट एक्सपेंसेस है वो इसमें से लेस करेंगे, वाई के जितने इसमें से लेस करेंगे और जेड के जितने हैं इसमें से लेस करेंगे। अब जो ये अमाउंट आया ना, तो अब जब आप इसको ऐड करोगे, इस तीनों को ऐड करोगे ना, तो पता है कितना आएगा, जितना आपका जो ज्वाइंट एक्सपेंसेस टोटल है ना उतना ही आएगा। तो यहाँ पे जो है ना अब आपको कुछ लेस वगैरह नहीं करना है, क्यों? क्योंकि यहाँ पे मेन प्रोडक्ट और जो बाय प्रोडक्ट है दोनों के यहाँ पे अलग अलग निकल चुके हैं, ठीक है। तो इस बात को ध्यान में रखना है। उसके बाद आपको क्या कर देना है, अकाउंट बनाना है, जो कि एक्स जो है मेन प्रोडक्ट अकाउंट है, तो पहले ये बनाएंगे। तो मेन वाले में क्या करते हैं, ज्वाइंट और सेपरेट दोनों लिखते हैं। अब यहाँ पे दो दो बाय प्रोडक्ट है तो वाई जेड, बाकी जो है सबको ऐड करके इस दोनों को ऐड करके लेस कर देंगे तो बैलेंसिंग फिगर जो है हमारा कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन निकल आएगा। बस ये ध्यान रखना है कि इसमें सेलिंग प्राइस जो है वो सबका दिया हुआ है, मेन एंड बाय प्रोडक्ट दोनों का, इसलिए आपने यहाँ पे एक्स का भी आपने लेस वाला काम किया और वाई जेड तो है ही बाय प्रोडक्ट, तो उसका तो होगा ही, सेलिंग प्राइस गिवन ही है। इसके बाद आपको ये वाला अकाउंट बनाना है, मेन प्रोडक्ट के बाद दो बाय प्रोडक्ट है वाई एंड जेड, तो इसको भी बनाना है आपको।
बिल्कुल वही है, वाई वाले में जो है वो वाई का जो ट्रांसफ़र होगा प्रोसेस एक्स से और उसके बाद जो मेन प्रोडक्ट है, और जेड वाले में जो प्रोसेस एक्स से हमारा ट्रांसफ़र होगा उस चीज़ को दिखाना है। बाकी फॉर्मेट बहुत ईजी है, सबको ऐड करके और इधर जो है कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन में बैलेंसिंग फिगर दिखाना होता है। तो ये क्वेश्चन नंबर थर्टी था। अब चलिए देखते हैं question number thirty one. Question number thirty one में जो है ना दो बाय प्रोडक्ट है बी एंड सी, ठीक है, जो कि प्रोड्यूस हो रहे हैं किस मेन प्रोडक्ट से, जो मेन प्रोडक्ट है वो है ए। अब इसके एक्सपेंसेस गिवन है कि ज्वाइंट में कितने होंगे और उसके बाद जो है इन लोगों का ए बी एंड सी का सेपरेट एक्सपेंसेस कितना होगा। सब कुछ सेलिंग प्राइस दिया हुआ है, एक्सपेक्टेड प्रॉफिट सब कुछ यहाँ पे गिवन है। आपको प्रिपेयर करना है, सबका अपना अकाउंट दिखाना है सब प्रोडक्ट का जो कॉस्ट कितना कितना हो रहा है। चलिए देखते हैं कैसे बनेगा। तो ये रहा क्वेश्चन नंबर थर्टी वन। आपको वही करना है, ज्वाइंट एक्सपेंसेस का जो पहले कॉस्ट है उस चीज़ को दिखाना है। तो क्योंकि यहाँ पे मेन एंड बाय प्रोडक्ट दोनों का सेलिंग प्राइस गिवन है तो आप सभी प्रोडक्ट को लिखोगे, ए बी एंड सी लिखोगे सेलिंग प्राइस, उसके बाद लेस करोगे जो एक्सपेक्टेड प्रॉफिट है हमारा, तो ये आपका हो जाएगा। लेस करने के बाद ये आपका कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन है भी आपका। अब सबके जो सेपरेट एक्सपेंसेज है, ए का ए के साथ, बी का बी के साथ और सी का सी के साथ लेस करेंगे। अब जो ये आया ना आपका, तो शेयर आया ज्वाइंट एक्सपेंसेज में कितना है। तो अब जब आप इस तीनों को ऐड करोगे ना, इसको, इसको और इसको जब ऐड करोगे और आपका जो टोटल ज्वाइंट एक्सपेंसेज है दोनों इक्वल आ गया, मतलब कि अभी आपका ये सही चल रहा है, ठीक है। तो उस टोटल में जो है इतना ए का शेयर, बी का शेयर इतना और सी का शेयर इतना बनेगा। उसके बाद तो फिर आपको अकाउंट ही बनाना है। सबसे पहले किस चीज़ का बनेगा, जो मेन प्रोडक्ट है जो कि हमारा ए है। तो मेन प्रोडक्ट में मैं बार बार कह रही हूँ कि जो ज्वाइंट एंड सेपरेट है दोनों को दिखाते हैं, और उसके बाद जो बाय प्रोडक्ट होता है ना उस चीज़ को हम यहाँ पे लिख देते हैं, जो शेयर होता है ज्वाइंट वाले में उस चीज़ को। बाकी जो है balancing figure cost of production कहलाता है। मेन प्रोडक्ट के बाद आपको बनाना होता है बाय प्रोडक्ट जो कि बी एंड सी है, तो इस दोनों को भी बनाओगे बहुत अच्छे से। जो एक्सपेंसेस है बी से रिलेटेड है उसको बी में लिखोगे, जो सी से रिलेटेड है उसको सी में लिखोगे। फिर सबको ऐड करके जो बैलेंसिंग फिगर बनेगा वो हमारा कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन में चला जाएगा। तो ये क्वेश्चन नंबर थर्टी वन था। आज के लिए इतना ही रहने देते हैं। That's all for today. Thanks for watching the video.